क्या हाल चाल है दोस्तों? तो फिर से शुरू करते हैं अपना पुराना वाला कार्यक्रम। तो किस तरीके से आप फ्री में एक whatsapp number को रजिस्टर कर सकते हो, तो चलिए शुरू करते हैं अपनी पुरानी परंपरा, नो टेक्निकल गुरुजी। तो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कोई ऐड या स्पॉन्सर नहीं है भाई। तो कई बार ऐसा होता है कि भाई कुछ एप्लीकेशन आपके फोन में वर्क नहीं करती या फिर आप इस एप्लीकेशन का यूज करके नंबर नहीं ले पा रहे हो, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको एक नहीं बहुत सारे नंबर चाहिए। तो भाई बल्क में चाहिए, अर्जेंट चाहिए, तो अगर आपका इस एप्लीकेशन से वो काम नहीं बन रहा है तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में एक नंबर देता हूँ। एक बंदा है जो नंबर को प्रोवाइड करता है बहुत ही कम पैसे में। आपको अगर अर्जेंट है तो ही आप उस नंबर पे जाओ और क्लिक करके नंबर को परचेज करो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। वीडियो को पूरा देखो और आपका काम बनता है तो बस उससे नंबर खरीदने की कोई जरूरत है ही नहीं। आप एक चीज याद रखना भाई, जिसको नंबर खरीदना है वो ही जाए, और अगर प्राइस ना पसंद आए तो कोई बात नहीं, कोई बहस करने की जरूरत नहीं है, वापस चले आओ। तो कोई और वीडियो देख लो मेरी, बहुत सारी मैंने वीडियोस बना रखी है वर्चुअल नंबर पे फ्री, आज भी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है ऐसी एप्लीकेशन, उन पर मैं वीडियोस बना चुका हूँ। अगर इस एप्लीकेशन से आपका काम हो जाता है तो लाइक मारना, नहीं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट वीडियो को वेट करना, मैं वीडियो को और भी अब कंटिन्यूसली लाने वाला हूँ। तो एप्लीकेशन कौन सी है और किस तरीके से करना है आपको, उसको बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ कंफर्म कर देना चाहता हूँ। इस एप्लीकेशन के अंदर आपको फ्री में नंबर नहीं मिलेगा। तो आप कहोगे भाई धोखा कर रहा है तो हमारे साथ फ्री बोलकर फ्री में नंबर नहीं दे रहा। तो भाई देखो, फ्री वाली जितनी एप्लीकेशन है ना, सब बहुत चालाक हो चुकी हैं, सबने अपना फ्री ट्रायल खत्म कर दिया। जो बची हैं एप्लीकेशन उन पर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ। इस एप्लीकेशन के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ पांच रुपए के अंदर आपको मैं whatsapp का वर्चुअल नंबर बना के दिखाऊंगा। पांच रुपए से एक रुपए भी एक्स्ट्रा नहीं देने भाई। एक छोटी सी जानकारी भाई आपके लिए, इस एप्लीकेशन के अंदर जैसे ही आप रजिस्टर करोगे तो आपको देखने को मिलेगा फ्री ट्रायल। तो भाई बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके फोनों में ये फ्री ट्रायल नहीं देखने को मिलेगा। तो भाई इस एप्लीकेशन को आप दूसरे फ़ोन में इंस्टॉल करो और सेटअप करो किसी नई ईमेल आईडी से, तो आपको फ्री ट्रायल देखने को मिल जाएगा। और नहीं मिल रहा है तो भाई नेक्स्ट वीडियो का वेट करो, तो उसमें एक नई ट्रिक बता दूंगा नए एप्लीकेशन के साथ। तो डेमो दिखाने से पहले आप बता दूं इंस्टॉल कैसे करना है। बहुत से लोगों को यही दिक्कत रहती है, भाई इंस्टॉल बता दो, ये एप्लीकेशन कहाँ से मिलेगी, कहाँ से डाउनलोड करना है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में नहीं जाना है, आपको जाना है अपने फोन के किसी भी ब्राउजर के अंदर, यहाँ पर लिखना है cyber player mister specs dot com. ये लिखने के बाद आपको यहाँ ऊपर एक वेबसाइट मिल जाएगी, इसके ऊपर CyberPlayer लिखा होगा, इस पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है, या फिर मिस्टर स्पेक्स लिखा होगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। साइड में थ्री लाइन दिख रही होगी, तो उस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा वर्चुअल नंबर। वर्चुअल नंबर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये जो पहली एप्लीकेशन आपको दिख रही है, इसका आइकन देख लो भाई, आइकन, क्योंकि एप्लीकेशन यहाँ पर बहुत सारी अपलोड होती रहती हैं, तो भाई आप आइकन भूल जाओगे, तो आइकन देख लो। तो यही वाला आइकन आप है, इसको आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये पोस्ट ओपन हो जाएगी। नीचे आना है आपको, सबसे नीचे, तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपके पास एंड्रॉइड है तो एंड्रॉइड पे क्लिक करो इंस्टॉल करने के लिए, अगर आपके पास आईफोन है तो आईओएस पे क्लिक करो और आप अपनी एप्लीकेशन पे जंप कर जाओगे और इंस्टॉल कर लेना।
एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन कर लेना, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना और यहाँ पर लिखा है बेसिक नंबर, इस पे आपको क्लिक कर देना है। कोई भी कंप्यूटर का यहाँ पर नंबर सिलेक्ट कर लेना है, कुछ भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। नंबर को जैसे आप सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा थ्री दिन का बेसिक ट्रायल।
तो उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर मैंने पहले से ही अपना जो भी सेटअप था वो कंप्लीट करके रखा था। यहाँ पे मैंने कंटिन्यू करा, उसके बाद फिर इसने पेमेंट के लिए पूछा। तो अगर आप आईफोन यूज़ नहीं कर रहे हो तो आप अपने जैसे ही गूगल प्ले स्टोर है उस पर उस पर वो यूपीआई के लिए भी पूछता है, आप अपनी वहाँ पर यूपीआई डाल सकते हो, फ़ोनपे पेटीएम किसी भी चीज़ की यूपीआई डाल दो। उसके बाद यहाँ पर मैं पेमेंट कर रहा हूँ, पर यहाँ पर मेरे सिर्फ पाँच रुपये कटेंगे, यहाँ पर इससे अलावा और कुछ पैसे नहीं कटेंगे। देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल हो गई, ऊपर लिखा गया सेंट फाइव रुपीज़, जबकि यहाँ पर जो प्राइस था वो ग्यारह सौ रुपये था, प्राइस ग्यारह सौ रुपये नहीं कटे। अब मैं क्या, क्या करूँगा, जैसे मैं वापस आऊँगा तो वेट करूँगा, यहाँ पर देख सकते हो प्रोसेसिंग में है। वेट करने के बाद यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ देख सकते हो मुझे नंबर मिल गया है। अब इस नंबर को मैं व्हाट्सएप पे आपको रजिस्टर करके दिखाऊंगा। उससे पहले अगर आप चाहे गूगल प्ले स्टोर से नंबर को परचेज़ कर रहे हो या कहीं से भी कर रहे हो, तो आपको करना क्या है, जो भी आपने फ़ोन पे या गूगल पे की जो भी यूपीआई आईडी जो भी आपने दी है, ऑटो पे को ऑफ करना है, नहीं तो वो जैसे तीन दिन के बाद आप फ़ोन पे से पैसा कट कर लेगा। तो अभी करना क्या है, तो यहाँ से सबसे पहले मैं अपने फ़ोन पे में चले जाता हूँ और ऑटो पे को बंद करने के लिए सब फ़ोन पे में आने के बाद आपको प्रोफाइल के अंदर आना है। प्रोफाइल में आने के बाद नीचे आपको लिखा दी ऑटो पे, इस ऑटो पे के आप पे क्लिक करना है। सबसे पहला ऊपर वाला उस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है थोड़ा सा आपको, यहाँ पर आपको डिलीट ऑटो पे लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है और कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप पिन, उसके बाद आपने पिन डालने के बाद देख सकते हो यहाँ पर ऑटो पे डिसेबल्ड हो चुका है। ठीक है, बस इतना आपको करना है। अब आपके बैंक से आपके फ़ोन पे से कोई पैसा नहीं कटेगा पाँच रुपये के अलावा। तो भाई जो मैंने नंबर यहाँ पर लिया है, जो मुझे मिला है, सबसे पहले आप उसको ध्यान से देख लो क्या क्या डिजिट हैं उसके पीछे, आप पहले ध्यान से देख लो, नहीं तो आप कहोगे कि भाई ये वो नंबर नहीं है, आप झूठ बोल रहे हो। लास्ट में देख लो भाई, स्टार्टिंग में यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम का नंबर है तो स्टार्टिंग में प्लस डबल फोर इस नंबर के आगे लगा है कंट्री कोड, और लास्ट में देख लो डबल नाइन वन। नहीं आपको ऐसा लगे कि भाई तुम दूसरा नंबर दिखा रहे हो, इसके अंदर मैं ओटीपी आते हुए नहीं ले पाया इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ओटीपी आते हुए स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई थी। मैं व्हाट्सअप के अंदर यहाँ पर आने के बाद देख सकते हो ये वही नंबर है, मैंने कहा था डबल नाइन वन है लास्ट में और डबल फोर आगे लगा हुआ है। जैसे मैं इसे लॉगिन करता हूँ, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर पूछता है कंफर्म करने के लिए, यस कर देता हूँ मैं नंबर को। यस करने के बाद दो मिनट का टाइम आ रहा है यहाँ पर, दो मिनट। तो भाई देखो मुझे ओटीपी वहाँ नहीं आया था। फिर उसके बाद मैंने क्या करा, जैसे ये टाइम ख़त्म हो गया तो यहाँ पर मुझे नहीं आया, तो मैंने कॉल मी पे क्लिक किया था। तो अब हुआ ये था कि मुझे उस ऐप के अंदर कॉल आ गई थी, वो चीज़ रिकॉर्ड नहीं हो पाई। जैसे मैंने कॉल मी पे क्लिक किया तो यहाँ पर जो ओटीपी है वो मैं डाल देता हूँ और आपके सामने अभी मैं चेक करके भी दिखाऊंगा कि ये वही नंबर है, नहीं तो आप कहोगे कि भाई सेटअप कर लेते हैं फटाफट से इससे पहले।
तो CyberPlayer लिख लेते हैं, डन कर लेता हूँ। और अब चलते हैं भाई प्रोफाइल के अंदर, ठीक है। सेटिंग में जाता हूँ और CyberPlayer, यहाँ पर आप नंबर देखो सबसे पहले स्टार्टिंग में जो कंट्री कोड है डबल फोर और लास्ट में देखो डबल नाइन वन लिखा हुआ है।
तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। फ्री कॉलिंग पे भी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, अगर आप फ्री कॉलिंग का वेट कर रहे हो तो बने रहो, सब्सक्राइब करके रखो और, और भी लोगों को सब्सक्राइब कराओ। तो मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर देना और कोई दिक्कत हो रही हो तो नीचे कॉमेंट कर देना, मैं ट्राई करूंगा कॉमेंट का रिप्लाई करने का। तो बाय बाय।